नमस्कार मेरे नाम पिंटो शिंग यादो है और आप देखना शुरू कर चुके हैं भोजपुरी रिमजिम दोस्तो भोजपुरी इंडस्ट्री के पावरिस्टार पवन सिंग को टिकट मिल गया है जी यहां बात करें तो आसन शोल लोगसभा सीट से भारती जन्तापाटी ने उनको उमिदवार बनाया है लेकिन पवन सिंग ने सीधा सीधा तोर पर जो है ट्वीटर पर पोश्ट करके बता दिया है कि वो आसन शोल लोगसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे और इसके लिए भारती जत्तापाटी के सिर्ष नेत्रित्तों को उन्होंने बधाई और शुब कामनाय भी दिया है आपको पते होगा कि पवन सिंग लगातार ये कह रहे थे कि किसे भी हाल में दरशोल लोगसभा चुनाव लड़ना है लेकिन वो अब नहीं लड़ेंगे तो भाई क्यों नहीं लड़ेंगे ये सबसे बड़ा सवाल है तो उन्हीं विश्योय पर में चर्चा करने वाला हूँ कि वो क्या वज़ा हो सकती है जिसकी वज़ा से पवन सिंग आसन शोल लोगसभा सीट मिलने के बाद गदगद नजर आये मिठाई भी खाये पूजा भी किये लेकिन एक दिन बाद अचानक से पल्टी कैसे मार गए इ चलिए शुरू करते हैं और तीन वज़ा जो है वो श्यामने आ रही है जिसकी वज़ा से लगता है कि पवन सिंग आसन शोल लोगसभा से छोड़ दिये हैं तो चलिए शुरू करते हैं और आपको बताते हैं दोस्तों पहला कारणी है कि पवन सिंग भुजपुरी कलाकार है और भुश्पुरी कलाकार के तौर पर वो कई सारे ऐसे गाने गाए हैं और कई सारे ऐसे गाने गाए हैं जो बंगाली महिलाओं को लेकर बंगाली लड़कियों को लेकर बनाया गया है और वो गाना जो है वो कहीने कहीं एक पर्टिकुलर जेंडर्स के लिए काफी ज़्याद बढ़िया नहीं है बेतर नहीं है जिसको लेकर लगातार जो बंगाल के TMC नेता थे वो इसका बिरोध करना शुरू किये थे और इस चीज को लेकर लगातार पोश्च कर रहे थे जिससे लेकर पवंट सिंग जो है वो आहत नजर आए और एक वज़ा ये सामने आ रही है कि भा महारते जन्ता पार्टी ने कुछ पोउंट सिंपर कंडिशन रखा था और कंडिशन ये था कि आपको टिकट तभी दिया जाएगा जब चुनावी परचार शुरू होगा तो प्रते दिन यानि कि डेली आपको 5 रैली करना पड़ेगा तो आप सोचिए जो कैंडिडेट प्रचार कर पाएंगे तो ये एक बड़ा कहीं र कहीं पाउंट शिंग सायद नहीं कर पाते इसलिए जो है उन्होंने इस तरीके की बाते शामने आई है वहीं तिसरी वज़ा ये बताए जा रही कि पाउंट शिंग हमेशा से चाहते थे कि वो भूझपूरिया जो छेतर है वहां से चुनाव लड़ा जाये जिसमें की बिहार सामिल हो गया उत्तर परदिशामिल हो गया और खास करके वहारा लोग सबस्ते चाहते हैं क्योंकि उनका ग्रेजिला है तो वहां से लड़ना चाहते हैं लेकिन उनको इन जगों से टिकट नहीं दिया गया बलकि तो भोजपूरी भासा को भी लोग समझते हैं तो उनको दिया गया तो फिर पवन्शिंग को आखिर बंगाल में बली का बकरा बनाने के लिए भेजा गया ऐसी सोच कहीं उनके सामने आई होगी वाकि आपको क्या लगता है क्या वो वज़ा हो सकती है कि पवन्शिंग ने मना क कर दिया है और प्रधानमंत्री के नित्रित्तों में लगाता जिस तरीके से चर्चाय हो रही है कि अब की बार चार सो के पार इसकी बावजूद भी पवन्शिंग वहां से चुना और लड़ने से मना कर दिया है क्या वज़ा लगती है आपको कमेंट बॉक्स में ज़रू ब आपको कमेंट लगता कि बार लगताई बार बार लगताई के ऑक्रता जित्वाजवा बार लगता है कि बार लगता कि अवज़ा है